हेलो दोस्तों, नमस्ते कल आप लोगों को वापस स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल आस्क Saurabh में। दोस्तों आज हम अपनी DPSP सीरीज के आखिरी एपिसोड पर आए हैं और आज हम 51 आर्टिकल तक हमारे सारे, अ, DPSP के आर्टिकल्स को कवर कर देंगे और इसी के साथ हमारी DPSP सीरीज खत्म हो जाएगी। आज के आर्टिकल के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं कि कहाँ से हमारे Constitution के अंदर पावर मिलती है, अ, हमारे को रिजर्वेशंस देने की, कहाँ पे हमारे Constitution के अंदर जो है वो काउ स्लॉटरिंग और मिल्च एनिमल के प्रोटेक्शन की बात की गई है, इंटरनेशनल लॉज को लेकर हमारे कंट्री का क्या तवज्जो है और साथ में separation of judiciary from executive की बात किस आर्टिकल के अंदर करी गई है। तो बिना किसी को वेस्ट करे आइए चलते हैं हमारे इन आर्टिकल की तरफ DPSP के और बहुत ही इंपॉर्टेंट एपिसोड को शुरू करते हैं। तो दोस्तों let's go to the streaming. So दोस्तों आज हम हमारे DPSP के लास्ट पार्ट पे हैं और आज हम यहाँ पे 45 से लेकर जो हमारे लास्ट 51 तक का जो आर्टिकल है उसको हम लोग आज यहाँ पे कवर कर लेंगे। तो 45 जो आर्टिकल है आपको पता होगा कि इंसर्ट कराया गया था अटल बिहारी जी की गवर्नमेंट के टाइम पर, जो कि हमारा राइट टू एजुकेशन के एक्ट की बात करता है। और इसके अंदर बोला गया है the state shall endeavour to provide within a period of 10 years from the commencement of this constitution free compulsory education for all children until they complete the age of 14 years. आप देख सकते हैं इस पे बोला गया था, ये जो कमेंसमेंट की बात करी गई थी 10 इयर्स के टाइम पे करी गई थी, बट इसका 10 इयर्स का जो, अ, Constitution के कमेंसमेंट होने के बाद का था, अ, वो फुलफिल नहीं हो पाया। उसको जाके राइट टू एजुकेशन एक्ट के अंदर जब पावर देकर हमारे, अ, 2003, 2002 के टाइम पे जो है इसको पावरफुल बनाया गया था। और इसके अंदर जो 14 इयर्स की एज है वहाँ तक की एजुकेशन को they have said that it should be, uh, for free and compulsory. Free भी रखना है और कंपलसरी भी रखना है। तभी आप लोगों ने देखा होगा कि जो ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के अंदर जो प्राइवेट स्कूल्स जो हैं जो आपका एडमिशन लेते हैं, जिसमें फ्री एजुकेशन की बात करते हैं, वो 8th क्लास तक करते हैं। और गवर्नमेंट स्कूल्स तो आपके जो हैं वो, आ, मैक्सिमम जितने भी स्कूल्स हैं सारे के सारे वो 8th क्लास तक मिनिमम हैं। 8th क्लास के बाद हायर सेकेंडरी स्कूल्स को जो है वो, अ, कई जैसे, अ, दिल्ली के अंदर तो ऑलमोस्ट सारे स्कूल 12th तक हैं, बट कई सिटीज़ के अंदर हायर सेकेंडरी स्कूलों के लिए बच्चों को घर से दूर जाना पड़ता है। बट अगर कोई गांव या कोई ऐसी जगह है वहाँ पे 8वीं तक जो है स्कूल्स दिए गए हैं, क्योंकि हमारे Constitution के हिसाब से 14 इयर्स की एज तक जो है बच्चे को फ्री और कंपलसरी एजुकेशन देना हमारी सरकार का एक एंडेवर होना चाहिए। The state shall promote with special care the education economic interest of the weaker section. ये जो 46 है यही जो है आपका एक तरीके का बेस है फॉर योर रिजर्वेशन। आपको अगर एक केस याद होगा जो हाँ, ए, ए, अपना क्या कहते हैं <clears throat> एकदम बिगनिंग में Constitution के फर्स्ट Constitution के टाइम पे केस हुआ था, जो आपका बड़ा ही लैंडमार्क जजमेंट भी जाके आगे साबित हुआ, जिसके अंदर जो स्टेट गवर्नमेंट का कंटेंशन था, क्योंकि हमारे Constitution के अंदर एफ डी आर्स के अंदर जो है रिजर्वेशन एजुकेशन सिस्टम के अंदर नहीं था फॉर द वीकर सेक्शन, जो जिसकी हम लोग बात करते हैं, जो हमारे आर्टिकल 15 के अंदर जो एजुकेशन सिस्टम को लेके जो आपका रिजर्वेशन की बात थी वो 15(5 के अंदर जो आई थी वो तय पहले नहीं थी, उसको फर्स्ट अमेंडमेंट के अंदर डाला गया था। और डाला क्यों गया क्या था कि बहुत ही जो इम्पोर्टेंट केस था, लैंडमार्क जजमेंट था, उसके अंदर जो गवर्नमेंट थी वो 46 का सहारा ले रही थी, कह रही थी कि 46 जो है वो गवर्नमेंट को एम्पावर करता है वीकर सेक्शंस के एजुकेशन प्रमोट करने के लिए, एजुकेशनल इकोनॉमिक इंटरेस्ट का ध्यान रखने के लिए वीकर सेक्शन का, स्पेशली शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब का। और तो जो कोर्ट था उन्होंने बोला था कि 46 जो है वो एनफोर्सिबल नहीं है, आप लोग इसको एनफोर्सिबल नहीं कर सकते। मगर जो है कोर्ट ने गवर्नमेंट को जो रिजर्वेशन था उसके लिए मना कर दिया था। तो फिर गवर्नमेंट को 15(5 और हमारा जो 16(4 है उसके अंदर रिजर्वेशन कर कर जॉब्स और एजुकेशन के अंदर रिजर्वेशन को लाना पड़ा। फर्स्ट अमेंडमेंट के अंदर ही जो रिजर्वेशन की कहानी थी वो बना दी गई थी। तो जो बेसिकली जो बेसिस है रिजर्वेशन का वो 46 से आता है और बहुत ही इंपॉर्टेंट आर्टिकल 46 है। 47 जो बात कर रहा है that state shall regard the raising the level of nutrition and standard of living of the people and the improvement of public health as among its primary duties. तो प्राइमरी ड्यूटी स्टेट की होनी चाहिए कि लोगों की अपब्रिंगिंग जो हो वो न्यूट्रिशियस हो, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग अच्छा हो, इंप्रूवमेंट ऑफ पब्लिक हेल्थ हो, and in particular the state shall endeavour to bring out prohibition of consumption of except, except for medical purpose of intoxicated drinks and drugs which are injurious to health. तो गवर्नमेंट को जो है वो आपका प्रोहिबिशन के लिए भी एंडेवर करते रहना चाहिए और यही कारण है कि गवर्नमेंट जो है बहुत हैवी टैक्सिंग करती है when it comes to the drugs, not the medical drugs but your liquor and your cigarettes. तो इसके ऊपर गवर्नमेंट हैवी टैक्सिंग करती है। प्लस जो हमारे देश के अंदर एनडीपीएस एक्ट के अंदर नारकोटिक्स के भी बहुत स्ट्रॉन्ग रूल्स हैं, वो 47 से ही जो है वो आपका इंस्पायर होकर आते हैं। 48 जो बात कर रहा है, the state shall to organise agriculture animal husbandry on modern and scientific lines and shall in particular take steps for preserving and improving the breeds and prohibiting, prohibiting the slaughter of cows and calves. तो आप देख सकते हैं जो हमारे देश के अंदर जो भी आपने सुना होगा, जो भी क्या कहते हैं अपना गौ रक्षक और गौ जो यूपी के अंदर आपने देखा होगा गौशाला के ऊपर भी कानून बने हैं। तो जो whatever those laws have been made by the government is made under this one and this is a Gandhian principle, जिसके अंदर जो है हमारा गाय को, गाय को जिसको गौ माता कहा जाता है, मिल्च एनिमल जो है उनको एक तरीके का प्रोटेक्शन दिया गया और उनकी स्लॉटरिंग को प्रोहिबिट किया गया है। और यही कारण है कि मिल्च एनिमल्स की स्लॉटरिंग जो है वो बहुत ही ज़्यादा कई स्टेट्स के अंदर इलीगल भी है। Now let's go to 48A. The 48A <clears throat> is the state shall endeavor to protect uh, and improve environment for the safeguard of forest and wildlife sanctuary. ये 42nd अमेंडमेंट के अंदर डाला गया था इंदिरा गांधी ने इमरजेंसी के टाइम में। तो एनवायरनमेंट का ध्यान रखने के लिए और सेफगार्ड फॉरेस्ट और वाइल्ड लाइफ जो है कंट्री की उसको प्रिजर्व करने के लिए बात यहाँ पे की गई है। 49 it shall be obligation of the state to protect every monument. So this is talking about the monuments and history, historical places in India, that it's obligation of the state to protect every monument or place or subject of artistic or historic interest declared by or under law by parliament to be national importance for from spoliation, disfigurement, destruction, removal, disposal or export and the case. यही कारण है <clears throat> ये 41 ही है जिसके अंदर जो हमारा आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ASI जो है उसको एक्स्ट्राऑर्डिनरी पावर्स दी जाती हैं और वो ऐसे हिस्टोरिकल मॉन्यूमेंट्स का ध्यान रखती है, उन पर सर्वे करती है और उनका वो करती है। Now this is a very important one, this is the article 50, जो इसको याद करने का तरीका है कि 50-50 पावर जो है डिस्ट्रीब्यूट कर दी गई थी जुडिशरी और आपके हमारे एग्जीक्यूटिव के बीच में। तो ये बेसिकली जो बात कर रहा है ऑफकोर्स एडमिनिस्ट्रेशन मतलब 50-15 तीनों को दी गई थी। तो this is to separate the judiciary, judiciary from the executive in the public service of the state. तो 50-50 की बात जो जुडिशरी एग्जीक्यूटिव के बीच में करी गई है that is been talked under this article 50। The state shall take steps to separate the judiciary, judiciary के अंदर इन्वॉल्वमेंट नहीं होना चाहिए। और जो 51 है that's talk about the international relations, कि भारत का जो प्रिंसिपल है वसुधैव कुटुंबकम, जो वसुधैव कुटुंबकम का प्रिंसिपल है जिसके अंदर हम, अ, वर्ल्ड को एक फैमिली मानते हैं, तो उस प्रिंसिपल के ऊपर जो है वो यही बात करेगी, state shall, the state shall endeavour to promote international peace and security. World की पीस और सिक्योरिटी को हमारे को प्रमोट करना है। इस यही कारण है कि हम लोग जो है पीस कीपिंग फोर्स में सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूट करते हैं इंडिया की तरफ से, और हमारा जो, अ, फर्स्ट नो यूज़ पॉलिसी है, चाहे वो, अ, आपका एटॉमिक वेपन्स की हो, वो इसी प्रिंसिपल से इंस्पायर होकर आती है। Maintain just and honourable relation between the nations, foster, uh, foster respect for international law and treaty obligation. जो इंटरनेशनल लॉ और ट्रीटी की जो ऑब्लिगेशन है वो 51 के अंदर हमारे को, uh, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन फादर्स ने भी बोला है to to give preference. Encourage settlement of international dispute by arbitration. ठीक है, आर्बिट्रेशन यानी पहले सुलह, अ, के माध्यम से इंटरनेशनल डिस्प्यूट्स को हम लोगों को जो है वो, अ, सॉल्व करना चाहिए। सो दोस्तों दिस इज इट, हमारा DPSP यहाँ पे आज इस एपिसोड के साथ ख़त्म होता है। बहुत ही सिंपल सीरीज थी बट इंपॉर्टेंट थी, कुछ कुछ आर्टिकल्स के अंदर इंपॉर्टेंट थे जो मैंने आपको स्पेसिफिकली इंपॉर्टेंट लिखकर ऐसे अ, मार्क करे हैं। तो आप मेक श्योर करें कि आप वीडियो को जब पूरा देख रहे हैं तो जो आर्टिकल्स को मैंने इंपॉर्टेंट बोला आप उनको ज़रूर ध्यान में रखें और उनको ज़रूर करके जाएं एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। सो दोस्तों, this is it, uh, from our DPSP series and will be back again with another series related to the Constitution. I hope आप लोगों को सीरीज बहुत ज़्यादा पसंद आई हो और अगर पसंद आई है तो do don't forget to hit the subscribe button and do share it with the friends and family members who are very much interested in the Indian Constitution. So दोस्तों, here Saurabh Kharwal signing off. Take care and bye bye.